जो जो लोग इसको काटे हैं वो लोग मर गए। ये इस हाईवे के बीचों बीच में है, उस साइड हाईवे है और इस साइड भी रोड है। आप देख सकते हैं इस तरफ भी रोड है, इस तरफ भी रोड है और बीच में ये है। इस पेड़ को काटने का भरपूर प्रयास किया गया इंजीनियर के द्वारा, यहाँ के जो और भी लकड़हारों के द्वारा, लेकिन कोई भी इस वृक्ष को काट नहीं पाए, क्योंकि इसमें बाबा पेड़ुका दास जी का चमत्कार है, उनका आशीर्वाद है, उनका इसमें निवास है, उनकी इसमें शक्ति है। जो जो इस वृक्ष को हानि पहुंचाने की कोशिश किए हैं या तो मर गए हैं या परेशान हो जाते हैं। वृक्ष के बारे में, इस वट वृक्ष के बारे में आपने क्या सुना है?
हमने बहुत सुना है यहाँ पे जो है जेसीबी लगा तो काट नहीं पाया जेसीबी बहुत से बेकार हो गई।
हाँ, बन रहा था हाईवे, जिससे भी जो है इस पेड़ को काटना चाहती थी।
और फिर यहाँ पे जो है तो जेसीबी जो काटना चाहती थी, जब काटती थी तो मधुमक्खियाँ आ जाती थी।
कहाँ से आती थी मधुमक्खियाँ?
अब पता नहीं, छत्ता नहीं था, कहाँ से आ जाता था
इसमें छत्ता नहीं था पहले।
अच्छा,
ये पता नहीं चलता था।
वो सब तो बाबा कृपा है।
कहने मतलब है यहाँ पे छत्ता नहीं तो फिर मधुमक्खियाँ कहीं से आ जाती थी।
हाँ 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 पड़का बाबा सब कृपा है।
हाँ,
दूर दूर लोग मानते हैं कि मनोकामना पूरी सबकी हो जाती है, जो भी कुछ मानता है यहाँ पूरा हो जाता है। वो वो बीमार हो गया, कोई मर गया, ऐसा हो गया, इसीलिए अब कोई काटने नहीं आता है।
और जो भी काटने आते हैं।
अच्छा
अब ऐसे यहाँ कोई बात नहीं काटने उटने वाली।
अच्छा, जब हाईवे बन रहा तब ये काटने की बात हो रही थी।
हाँ, तब काटने की बात होती थी, अब नहीं होती।
वहाँ मशीन भी लगी थी काटने के लिए, वो बिगड़ गई।
हाँ,
आदमी भी लगे थे, दो एक आदमी मर भी गए।
हम्म, मतलब जब पेड़ काटने के लिए जो लोग आ रहे थे वो लोग
हाँ। हाँ दो एक लोग मर भी गए, उसमें मधुमक्खी भी कितने लोगों को मतलब ऐसे मर गया, मतलब काट उट ली थी।
अच्छा अच्छा,
मशीन बिगड़ गई।
देखिए ये बाबा पेड़ुका दास का चमत्कार ही है।
गाड़ी एक बार यहाँ पे एक्सीडेंट भी हुआ था, गाड़ी फंस गई थी, चार चक्का गाड़ी थी, वो स्टार्ट नहीं हो रही थी, माने वो लोग तुरंत स्टार्ट हो गई।
हम्म, हम्म, ये बताइए आप।
हाँ यहीं पे
जनता दूर दूर से आते हैं, जाते भी हैं, रुकते हैं।
आते मानते उनते हैं।
यहाँ पे सबका मनोकामना भी पूर्ण हो जाता है, श्रद्धा है और जनता मानते भी हैं।
हम्म, हम्म, कहने मतलब आप देख सकते हैं ये हाईवे है, ये हाईवे आप लोग देख सकते हैं और यहाँ पर जो है बस लगातार चल रही है, गाड़ियाँ लगातार आ जा रही हैं। यही हाईवे है और हाईवे के जस्ट किनारे एक पेड़ है और इसी पेड़ को काटने की बात हो रही थी, इसी पेड़ को काटने की बात हो रही थी। जैसा कि ग्रामीण लोग बता रहे हैं, जब भी इस पेड़ को काटने का प्रयास किया गया, यहाँ से इस वृक्ष को हटाने का प्रयास किया गया, या तो वो लोग बीमार हो गए, या तो परेशान हो गए, या तो उनकी मौत हो गई। जब भी मशीन इस पेड़ को काटने का प्रयास करती थी, मशीन जिससे भी ऑटोमेटिक उसमें कुछ ना कुछ खराबियाँ आ जाती थी और मशीन बिगड़ जाती थी। आप देख सकते हैं ये लगभग 300 से 400 साल पुराना वट वृक्ष है। ये बरगद का पेड़ है, विशाल का है। इसकी भुजाएं आप देख सकते हैं, इसकी शाखाएं आप देख सकते हैं। जो जो लोग इसको काटे हैं वो लोग मर गए। जब 2-3 लोगों की मौत हो गई, जब जेसीबी बिगड़ गई, तो सरकार को समझ आया, सरकार की आंखें खुली, उनकी आंख में जो पट्टी बंधी हुई थी खुल गई और उन्होंने इस वृक्ष को नहीं काटा और वृक्ष को यहीं छोड़ दिया गया। चार सौ साल पुराना पेड़ है और आसपास आप देख सकते हैं इधर भी हाईवे है और इधर भी रोड है और दोनों रोड के बीच में, दोनों रोडों के बीच में ये विशाल काय वटवृक्ष आप देख सकते हैं। इस वटवृक्ष की क्या खासियत है, आखिरकार इस हाईवे के बीच में इस वटवृक्ष का क्या काम है?
हाँ ये पेड़ुका बाबा का स्थान है तेजापुर लोहरा आजमगढ़ अतरौलिया ब्लॉक।
हम्म,
कि यहाँ के हम बाबा के पुजारी हैं हमारा नाम है लालचंद बाब इसके पहले बाप आजा हमारे करते थे फिर गांव पूरे क्षेत्र के यहाँ पूजा पाठ सब लोग करते हैं।
हम्म, हम्म,
आ, बाहर बाहर के आदमी भी आते हैं पूजा पाठ करने के लिए।
हम्म,
आ, जो मन्नत मानते हैं काम हो जाता है निगोटा चढ़ाते हैं खराऊ चढ़ाते हैं अगरबत्ती लड्डू गट्टा बतासा यही सब पूजा बाबा का है।
हम्म।
आ, बाबा की सेवा हम करते हैं लगभग जब से हाईवे बना है तब से हम करते हैं इसके पहले हमारे पिताजी करते थे।
हमने सुना हाईवे जब बन रहा था इस पेड़ को काटने की बात आई, लेकिन इस पेड़ को क्यों नहीं काटा गया, ये बताइए आप।
अब अरे हाँ मधुमक्खी सब हमार और दहनी सब भाग हो गई ना पेड़ ना कटल।
हम्म।
हाँ।
मतलब जब इस पेड़ को काट रहे मधुमक्खी आ गई, ऊपर लगी थी क्या मधुमक्खियाँ?
हाँ। मधुमक्खी ऑटोमेटिक आ जाती है।
अच्छा, जब इस पेड़ को कोई काटना चाहता है मधुमक्खियाँ ऑटोमेटिक आ जाती हैं।
हाँ। हाँ। हाँ।
और हमने सुना जब जिस
यहाँ हाईवे पे कोई दुर्घटना होती है यहाँ सब बच जाते हैं।
अच्छा,
चोट फुट लग जाती है लेकिन मरते नहीं हैं।
हाँ,
इसके पूरा पच्चू होता है तो बहुत कम बचते हैं।
अच्छा, ये बताइए आप, हमने सुना जो जैसे भी आकर इस पेड़ को काट रहे थे।
जैसी वैसी भी बिगड़ उगड़ गई नहीं लेके सब गई ना घर दुआरे अपन कहो भैया।
हम्म, ये पेड़ की उम्र क्या होगी?
हाँ। ये लगभग अरे हमन के बाप आजा से पहले कहा वो करे हम आगे हम का बताएं कहो भैया। ढाई तीन सौ साल पुराना पेड़ है।
हम्म, किसी का पेड़ है?
हाँ। ये वटवृक्ष है बरगद का पेड़ है।
हाँ, बरगद का पेड़।
हाँ ये पे बाबा पेड़ुका दास रहते हैं देव स्थान का पे शाखा है।
हाँ, यहाँ पर क्या क्या मान्यताएं हैं?
यहाँ जौन मान देबा तौन हो जाए निगोटा खराऊ जनेऊ गांजा लड्डू गट्टा बतासा यही चढ़ता है।
हाँ, हम्म, आपको हम दिखा दे रहे हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो लाल कलर में लिंगोटा यहाँ पे, और आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर खड़ाऊ। जो लोग यहाँ पर मान्यतें मांगते हैं उनकी मान्यतें जब पूरी हो जाती है तो लोग यहाँ पर लगोटा खड़ाऊ यहाँ पर लोग चढ़ाते हैं।
हाँ एक लड़का बता दीजिए तो।
और यहाँ के पुजारी जी बता रहे हैं आपको, जो दिखा रहे हैं जो हाईवे है, हाईवे के आसपास अगर एक्सीडेंट होता है तो किसी की मौत नहीं होती है। ये बाबा जी का चमत्कार है कि इस हाईवे के आसपास कहीं भी एक्सीडेंट होता है तो उनकी मौत नहीं होती है, छोटा मोटा चोट लग के रह जाता है। और आपको हम पूरा दिखा रहे हैं, लोग इस जो वट वृक्ष को लोग चक्कर लगाते हैं, परिक्रमा करते हैं। आप देख सकते हैं चारों तरफ इसमें लंगोटा बांधा गया है, जिनकी मन्नतें पूरी हो गई है, जिनका विश्वास है यहाँ पर आते हैं। आप देख सकते हैं कितना विशाल काय ये वृक्ष है। देखिए कितना विशाल काय वृक्ष है। कैमरामैन जरा दिखाइए कितना विशाल का ये बरगद है। आप देख सकते हैं कितना विशाल का ये बरगद है, आप देख सकते हैं। और चारों तरफ देखिए आप इसको देखिए, काटने का प्रयास किया गया। पहली बार इतना बड़ा विशाल काय वट वृक्ष आप लोग देख रहे होंगे। देखिए आप लोग कितना बड़ा विशाल काय है। सोचिए, आप देख सकते हैं कुछ लोग काटने का प्रयास किए हैं। हमने सुना यही है, यहाँ की लोग कथा यही है कि जब ये हाईवे बन रहा था, जो लोग काटने का प्रयास किए वो लोग मर गए। सरकार को भी यहाँ झुकना पड़ा, आस्था के सामने, सर, भगवान के सामने सरकार प्रशासन को झुकना पड़ा और इस वृक्ष को यहीं बीच में छोड़ दिया गया। और किनारे किनारे देखिए इस हाईवे बना दिया गया और इस किनारे रोड निकाल दिया गया। और इस बीच में इस जगह पर ये वृक्ष आज भी अपने विशाल धरोहर के साथ बुलंदी, बुलंदियों के ऊंचाइयों पर आज भी खड़ा हुआ है।
बिना मन्नत के नानी गोटा टंगल है। मन्नत पूर्ण होती है तब न टांगते लोग, नहीं तो क्यों टांगत। जब मन्नत पूर्ण हो जाले तब टांगल सब, अपन पूजा पाठ करे, सबका उद्धार होला बेचारे गरीब दुखिया अमीर सबका।